Subscribe करें हमारे यूट्यूब चैनल को और हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका न्यूज़ टाइम्स की इस खास पेशकश में। मैं हूं उमेंद्र सिंह। अमूमन जब भी बात करते हैं सेहत की तो हम पूरे शरीर की बात करते हैं, लेकिन जो चीज़ रह जाती है वो होते हैं दांत। दांत, जी हाँ, दांत सबसे महत्वपूर्ण अंग होते हैं शरीर का, लेकिन हम लोग उसको कहीं ना कहीं उनकी देखभाल में चूक जाते हैं। आज हम बात करते हैं उन दांतों की देखभाल कैसे की जाए। हमारे साथ वरिष्ठ दंत चिकित्सक doctor shailendra ranjan मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सबसे पहले हम उनसे बात करेंगे कि दांतों की सफाई कैसे की जाए।
आजकल देखा गया है जनरली कि दांतों की सफाई ठीक से नहीं कर पाते। उसके लिए चाहिए अवेयरनेस, जो हमारी जनता में कमी है। उसको दांत को साफ करने के लिए राउंड गोल गोल घुमाना चाहिए ब्रश को, जैसे दांत साफ हो जाए। दो, दो से तीन मिनट ही ब्रश करें जिससे दांत कटे नहीं। बहुत ज़्यादा तीन या चार मिनट कर लें, पाँच मिनट, लेकिन उस ज़्यादा करने से इनेमल घिस जाते हैं, जिससे सेंसिटिविटी क्रिएट हो जाती है। तो गलत तरह से ब्रश करने से नुकसान भी होता है।
जी डॉक्टर साहब, ज़्यादातर ये देखा गया है कि लोग सुबह तो ब्रश करते हैं, लेकिन रात के समय लोग दांतों की सफाई भूल जाते हैं। ये कितना नुकसानदेह हो सकता है?
दांत की सफाई सुबह भी ज़रूरी है, शाम को भी ज़रूरी है। मेरा मानना है कि रात में ज़्यादा ही ज़रूरत है, क्योंकि हम लोग रात में सोते हैं, जिससे बैक्टीरिया ज़्यादा ही वो आक्रमण करती है दांतों पर, जिससे दांतों में कैविटी या मुंह में बदबू आना, पायरिया होना, ये ज़्यादा ही हो जाता है। अगर हम रात में सफाई करेंगे तो ये सब चीज़ों से छुटकारा पा सकते हैं।
हमारे देश की बात करें डॉक्टर साहब, तो कौन-कौन सी ऐसी बीमारियां हैं दांतों की जो यहाँ पर ज़्यादा पाई जाती हैं और इनकी वजह क्या है?
हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा पायरिया की बीमारी है, जो आ, ना ठीक से ब्रश करने के कारण होता है। हमारे यहाँ ब्रश नाइन्टी परसेंट लोग ठीक से नहीं कर पाते हैं, जो जानते ही नहीं कि कैसे ब्रश किया जाए, तो उन्हें करेक्ट टेक्निक से ब्रश करना चाहिए। नहीं मालूम है तो उसे जानें कैसे किया जाए। हमेशा राउंड राउंड करना चाहिए ब्रश, जिससे दांत साफ हो। टंग्स को क्लीन करना चाहिए।
एक और सबसे जो अहम समस्या देखी जाती है वो होती है कैविटी। डॉक्टर साहब, कैविटी अमूमन सबके सबके दांतों में देखी जाती है, लेकिन अगर सफाई की बात आए तो कैविटी को कोई साफ नहीं कराता है।
हम्म।
आप, आप हमारे दर्शकों को बताइए कि कैविटी को साफ न कराने से उनको किस किस तरह की समस्याएं हो सकती हैं।
सबसे पहले तो ये जानना चाहिए कि कैविटी हुई क्यों।
हम जब ब्रश नहीं ठीक से करेंगे तो फूड पार्टिकल्स हमारे दांतों में चिपके रह जाएंगे, जिसके कारण हमारे दांत सड़ने लगते हैं। उस सड़न से कैविटी क्रिएट होती है और कैविटी को ना साफ करके भराने के भराने से हमारे दांत और सड़ने लगते हैं, सेंसिटिविटी क्रिएट हो जाती है, फिर दांत में दर्द क्रिएट होने लगता है, जिसके कारण हमारे दांत खराब हो जाते हैं, रूट कैनाल की ज़रूरत पड़ जाती है, यहाँ तक कि दांत निकालना भी पड़ता है। तो कैविटी एक गंभीर बीमारी है।
दांतों की सफाई तो ठीक रही डॉक्टर साहब, लेकिन अगर दांतों की बीमारी से हम बात करें कि शरीर के और भी क्या कोई ऐसे अंग होते हैं जिन जिनको नुकसान होता है दांतों की सफाई न करने से?
बहुत से अंग हैं नुकसान होते हैं, यहाँ तक कि हार्ट अटैक भी दांतों की ना सफाई करने से हो सकता है।
अच्छा, हार्ट अटैक जैसी बीमारी भी सिर्फ दांतों की सफाई न करने से हो सकती है।
दांतों में।
इसके अलावा भी क्या कुछ और कोई ऐसे अंग प्रभावित होते हैं?
हाँ, हमारे ब्लड सर्कुलेशन में भी आ सकता है गंदगी, पेट की बीमारी हो सकती है, जीभ की बीमारी है, मुंह की बीमारियां हैं, बहुत बीमारियां हैं जो दांत के अलावा भी और हो सकती हैं, गले में हो सकता है बीमारियां, ये सब दांत से ही संबंधित है।
एक शोध डॉक्टर साहब अभी हाल ही में के जी एम यू में हुआ है, जिसमें बताया गया कि जो गर्भवती स्त्रियां होती हैं अगर उनको पायरिया हो जाता है तो उनको काफ़ी गंभीर समस्या हो सकती है।
हाँ, उससे उनके बच्चे तक में उसकी बीमारियां फैल जाती हैं। इसलिए चाहिए कि गर्भवती महिलाओं को कि दांत साफ करें और नहीं साफ कर पा रहे हैं तो उसे साफ कराएं। हमारे यहाँ स्केलिंग एक शब्द है जिसे दांत साफ करना कहते हैं, स्केलिंग करवाएं।
एक सबसे बड़ी जो समस्या हमारे देश में डॉक्टर साहब देखी जाती है वो ये है कि हम लोग अमूमन जब भी हमारा दांत में दर्द होता है हम लोग खुद डॉक्टर बन जाते हैं और दांत दर्द का सही इलाज ना कराकर पेन किलर खा लेते हैं या कहीं ना कहीं खुद डॉक्टर बन जाते हैं, डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं। वो किस तरह की समस्या हो सकती है ऐसा करने से?
सबसे पहले तो कोई भी बीमारी हो उसका इलाज खुद नहीं करना चाहिए। जनरली सब पेन किलर खाते हैं, पेन किलर से तमाम बीमारियां हैं, उसके साइड इफ़ेक्ट हैं, और जो हम थोड़े पैसे में कर सकते हैं बीमारी ठीक, उसे वो लोग बड़ा करके ले आते हैं। जैसे दांत में हल्का से बीमार हुआ, हम उसे ठीक कर सकते हैं, लेकिन नहीं आएंगे, वो अपनी बीमारी बढ़ाते रहेंगे, और जब वो बढ़ जाता है तो यहाँ जब आते हैं तो दांत निकालना पड़ता है या रूट कैनाल करना पड़ता है। तो पहले आए तो इतना पैसा भी नहीं लगेगा और दांत भी अच्छे रहेंगे।
डॉक्टर साहब, दांतों में कीड़ा लगना एक आम जो है आम लैंग्वेज हो गई है, दांतों में कीड़ा लगना।
हम्म।
इसको अपनी डॉक्टरी भाषा में अगर हमारे दर्शकों को समझा सकें कि दांतों में कीड़ा लगना असल में होता क्या है, क्या ये वाकई में कोई कीड़ा होता है?
ये कीड़ा नहीं होता, ये एक सड़न होती है, दांतों में सड़न होती है। कीड़ा आम आम बोलचाल की भाषा में हम लोग कह देते हैं कि कीड़ा लगा, लेकिन ऐसे कीड़ा नहीं, वो सड़न होती है दांतों में, दांत सड़ जाते हैं। डीकैल्सिफिकेशन को कैविटी कहते हैं, कैविटी बनना कहते हैं, उसी को ही हम लोग कीड़ा लगना कीड़ा लगना कहते हैं, तो ऐसी बात है।
और डॉक्टर साहब, अगर बात करें आर सी टी की, जो रूट कैनाल थेरेपी होती है, उसके बारे में थोड़ा सा हमारे दर्शकों को बताएं।
जब दांत में दर्द या सेंसिटिविटी बहुत ज़्यादा हो जाती है तो हम लोग रूट कैनाल एडवाइस करते हैं। जो सड़न होती है वो नसों तक हमारी पहुंच जाती है, तो रूट कैनाल को ही कहते हैं नसों का इलाज, root canal therapy R C T उसी को ही बोलते हैं। दर्द को ख़त्म करना, दांत को डेड कर देते हैं, उसमें नसें डाल के बंद करके कैपिंग कर दी जाती है, यही रूट कैनाल थेरेपी है।
डॉक्टर साहब, इस समय हमारे देश की बात करें तो मुंह का कैंसर काफी फैला हुआ है, उसकी क्या क्या वजह है और ऐसे कौन कौन से लोग हैं जिनको इससे सावधान रहना चाहिए?
सबसे पहले तो हमारे यहाँ गुटखा खाने वाले बहुत हैं। गुटखा, पान मसाला, सिगरेट, बीड़ी, तम्बाकू, यही सबसे बड़े कारण है हमारे मुंह के कैंसर के। अगर इन सब से वो छुटकारा पा लिया जाए तो हमारे यहाँ नब्बे परसेंट कैंसर मुंह के ख़त्म हो जाएंगे।
Newstimes के दर्शकों को कोई आप ऐसी सलाह देना चाहें दांतों को लेकर?
ठीक से ब्रश करें, मुंह को साफ रखें, सुबह शाम ब्रश करें, बस यही सबसे अच्छी सलाह है। अगर कोई बीमारी हो, लगे कि आपके दांत में सड़न हो, तो तुरंत चेकअप कराने जाएं, एक किसी भी डेंटिस्ट के पास चले जाएं और अपने दांत को चेक कराएं। हर छः महीने में एक बार चेकअप जरूरी है।
तो ये थे doctor shailendra ranjan, जिन्होंने कहा कि अपने दांतों को ज़रूर आप साफ करें, उनकी सफाई कराएं और समय समय पर डॉक्टर के पास जाकर अपने दांतों को चेक भी करवाएं, क्योंकि दांतों की देखभाल बहुत ज़रूरी है। Newstimes के लिए उमेंद्र सिंह, नमस्कार।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं।